Hey guys welcome back to my channel तो fireboltt ने लॉन्च कर दी है अपनी एक और नई ब्लूटूथ कॉलिंग Smartwatch जिसका नाम होने वाला है fireboltt राइस और इस Smartwatch के अंदर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ 1.85 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, वो भी अंडर टू थाउज़ेंड रुपीज़ तो बहुत कमाल की डील होने वाली है। और अगर बात करें बॉक्स की तो इस टाइप से बॉक्स देखने को मिल जाएगा। कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएँगे तो चाहो तो पॉज करके पढ़ सकते हो। बाकी एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिल जाएगी यूज़र मैनुअल तो यूज़र मैनुअल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है, जिसको पढ़ सकते हो आप आराम से। उसी के साथ वॉच लगता है इसके अंदर चली गई है तो एक बार इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये वॉच इस टाइप से देखने को मिल जाएगी, जिसको हम बाद में टेस्ट करेंगे। और एक बार इसके साथ जो चार्जिंग केबल प्रोवाइड की गई है, इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे magnetic two pin charging cable provide की गई है इस वॉच के साथ, और केबल की लेंथ अच्छी खासी है। बाकी यहाँ पे आपको कुछ कार्ड्स देखने को मिल जाएँगे और इसमें से एक कार्ड थोड़ा अपडेट किया गया है इस बार और यहाँ पे fireboltt के एकदम नए ब्रांड एम्बेसडर्स देख सकते हो आप। तो ये सारे ब्रांड एम्बेसडर्स होने वाले हैं। उसी के साथ यहाँ पे वन ईयर की वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे और भी कार्ड्स देखने को मिल जाएँगे। तो सबसे पहले अगर बात करें फ़र्स्ट इंप्रेशन की तो फ़र्स्ट इंप्रेशन में बहुत सही लग रही है ये Smartwatch. इसका रीज़न ये है कि इस वॉच के अंदर आपको 1.85 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है और ऑलमोस्ट 47 mm का डिस्प्ले होने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस वॉच के अंदर साइड्स में अगर आप ऑब्जर्व कर सकते हो तो आपको 2.5D कर्व्स देखने को मिल जाएँगे। तो साइड्स में यहाँ पे ये जो कर्व्स है, इस वॉच को बहुत प्रीमियम लुक्स देते हैं। उसी के साथ यहाँ पे हाई क्वालिटी पॉलीकार्बोनेट बिल्ड देखने को मिल जाएगी, जो कि ओवरऑल इस वॉच के लुक्स को और एनहेंस कर देगी। और बैक साइड में यहाँ पे कुछ सेंसर्स प्रोवाइड किए गए हैं और यहाँ पे दो बटन्स भी प्रोवाइड किए गए हैं और दोनों ही बटन्स इस वॉच के अंदर वर्किंग होने वाले हैं। प्लस यहाँ पे क्राउन भी वर्किंग होने वाला है इस वॉच के अंदर। बाकी यहाँ पे आपको इस साइड में स्पीकर और इस साइड में माइक्रोफोन के लिए भी स्पेस देखने को मिल जाएगी तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर आपको रिमूवेबल स्ट्रैप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि कोई भी स्ट्रैप्स इसके अंदर परचेज करके लगा सकते हो। और उसके बाद अगर बात की जाए डिस्प्ले की तो इस वॉच के अंदर आपको अब तक का अंडर 2000 में सबसे बेस्ट डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर बात की जाए कलर्स की तो कलर्स वगैरह बहुत एक्यूरेट आते हैं और बेजल्स भी इसके अंदर बिल्कुल मिनिमम से देखने को मिल जाएँगे। ऊपर की साइड में तो बिल्कुल ना के बराबर है और दोनों साइड्स में कम है, नीचे की साइड में बिल्कुल हल्के से है। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि बिल्कुल H to H display provide किया गया है इस वॉच के अंदर। उसी के साथ वन 1.85 इंचेस यहाँ पे आपको स्क्रीन साइज देखने को मिल जाएगी, तो बड़ा डिस्प्ले है। प्लस इसके अंदर ब्राइटनेस भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। डायरेक्ट सनलाइट में भी इसका डिस्प्ले आराम से विजिबल हो जाता है। यहाँ पे अच्छी खासी ब्राइटनेस प्रोवाइड की गई है। वॉच फेसेस की बात की जाए तो इस वॉच के अंदर इनबिल्ट कुछ six to seven watch faces देखने को मिल जाएंगे जिनको आप एक्सेस कर सकते हो। और यहाँ पे अगर बात की जाए पर्टिकुलरली एनालॉग वॉच फेसेस की, तो यहाँ पे आप सेकंड हैंड के मूवमेंट को ऑब्जर्व कर सकते हो कि कितना स्मूथ मूवमेंट है। तो ये चीज बताता है कि डिस्प्ले की क्वालिटी कितनी अच्छी है। बाकी यहाँ पे आपको और भी वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे जिनको क्राउन को रोटेट करके आप एक्सेस कर सकते हो। बाकी यूआई की अगर बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है। राइट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे कुछ एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे मोर पे क्लिक करके और भी बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो। प्लस यहाँ पे बिल्कुल भी लैग्स वगैरह देखने को नहीं मिलते, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इस Smartwatch के अंदर आपको बहुत सारी मेन्यू स्टाइल्स भी देखने को मिल जाएगी, तो ये सारी मेन्यू स्टाइल आप एक्सेस कर सकते हो, जिसमें से यहाँ पे हेल्म वाली अच्छी लग रही है, बाकी यहाँ पे फुल मून भी अच्छा लग रहा है, तो आप देख सकते हो। तो इस टाइप से आप एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हो। बाकी और भी मेन्यू स्टाइल प्रोवाइड की गई है, तो यहाँ पे एक बार ये सरफेस वाली भी चेक कर लेते हैं। ओके, सो ये सारी मेन्यू स्टाइल्स प्रोवाइड की गई है इस वॉच के अंदर, और भी है आप चेक कर सकते हो। बाकी ऊपर की तरफ स्वाइप करके नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे, लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स है और सभी कंपोनेंट्स के अंदर यहाँ पे ऊपर की तरफ स्वाइप करके कुछ आपको डेटास देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो कंपोनेंट्स ऐड भी कर सकते हो, तो मैं एक ऐड करके बताता हूँ। ये सारे ऑप्शंस है, जैसे कि आप मेरे को कैलकुलेटर चाहिए एज अ कंपोनेंट, तो यहाँ पे ऐसे स्वाइप करके कैलकुलेटर आ जाएगा और अपने हिसाब से कंपोनेंट्स ऐड कर सकते हो इसी तरीके से। बैटरी बैकअप की बात की जाए तो इस वॉच के अंदर टू से थ्री डेज का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाएगा और 14 टू 15 डेज का स्टैंड बाय टाइम है इस वॉच का। इस वॉच के अंदर IP67 की रेटिंग्स देखने को मिल जाएगी, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पर क्योंकि ये एक कॉलिंग वॉच है तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा जितना पानी से दूर रखोगे उतना बेटर रहेगा। ओके, सो इसका एप्लीकेशन मैंने डाउनलोड कर लिया है और दाफिट एप्लीकेशन वैसे काफी यूजर फ्रेंडली है, इसको आप आराम से एक्सेस कर सकते हो, कोई भी लैग्स वगैरह देखने को नहीं मिलते। और यहाँ पे ऐड डिवाइस पे क्लिक करके इस Smartwatch को कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे डिवाइस देखने को मिलेंगे और इस वॉच का नाम होने वाला है fireboltt 069, तो ये टॉप पे आ जाएगी। तो यहाँ पे अगर बात की जाए कनेक्टिविटी की तो एप्लीकेशन के साथ कनेक्टिविटी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम के लिए यहाँ पे हल्का सा टाइम लगेगा, बाकी यहाँ पे यूजुअली आप वॉच को जैसे ही ऑन करोगे अपने आप एप्लीकेशन से कनेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वॉच जो है ये एप्लीकेशन से कनेक्ट हो चुकी है और अपन एक बार वॉच फेसेस वाला ऑप्शन चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो एप्लीकेशन से मैन्युअली भी वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे अगर चाहो तो कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। वॉच फेस वन पे एडिट पे यहाँ पे क्लिक करके मैं एक बार एक पिक्चर कस्टम वॉच फेस की तरह लगा के बताता हूँ।
तो यहाँ पे ये वाली एक पिक्चर है YouTube की, तो ये वाली पिक्चर मैं कस्टम वॉच फेस की तरह लगा के बताता हूँ। ओके, सो ये वॉच फेस इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हो क्वालिटी कितनी अच्छी आई है और इसके अंदर आप इसी तरीके से कोई भी कस्टम वॉच फेसेस इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलिए अब एक एक करके इसके एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है एक्टिविटी का और इसके अंदर सारा डेटा अच्छे से ग्राफ्स के अंदर शो हो जाएगा, तो ये सारा डेटा आप एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फोन कॉल का, और क्योंकि ये कॉलिंग Smartwatch है तो इसके अंदर आपको रीसेंट कॉल्स का, कॉन्टैक्ट्स का और डायल पैड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैं सैंपल के लिए कॉल करके बताता हूँ, तो आप जो भी कॉल्स करोगे फोन से लग जाएंगे।
Welcome to Jio. Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press 2. Punjabi ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਰੱਖ।
तो इस टाइप से आप कॉल्स वगैरह प्लेस कर सकते हो और सबसे अच्छी बात यह है कि स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है और इस वॉच से आराम से बात कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है हार्ट रेट सेंसर का और हार्ट रेट सेंसर इस वॉच के अंदर आपको वर्किंग देखने को मिल जाएगा। एयर के अंदर रीडिंग शो नहीं करता है और इसकी रीडिंग्स को मैंने ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके देखा है तो ऑक्सीमीटर से इसकी रीडिंग्स मैच करती है और working heart rate sensor provide किया गया है इस Smartwatch के अंदर। उसके बाद यहाँ पे आपको स्ट्रेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप स्ट्रेस को भी मॉनिटर कर सकते हो और ये फीचर भी काफी हद तक इंटरेस्टिंग है और ये भी वर्किंग होने वाला है। उसके बाद ऑप्शन है स्लीप मॉनिटर का और इसके अंदर आप लाइट स्लीप, रेस्टफुल स्लीप और ये सब कैलकुलेट कर सकते हो और प्रॉपरली ग्राफ्स के अंदर सारा डेटा शो हो जाएगा। हेल्थ रिलेटेड फीचर्स ऑलमोस्ट सारे अच्छे से वर्क करते हैं इस Smartwatch के अंदर। उसके बाद ऑप्शन है ब्लड प्रेशर का और ब्लड प्रेशर इसकी एक्यूरेसी को लेके मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता क्योंकि Smartwatches से ब्लड प्रेशर मेजर करना थोड़ा इम्पॉसिबल लगता है, तो ब्लड प्रेशर के ऊपर आप उतना रिलाई नहीं कर सकते, उसके लिए आपको एक प्रॉपर मेडिकल इक्विपमेंट ही चाहिए। तो यहाँ पे SpO2 के लिए देखते हैं, तो आप देख सकते हो SpO2 के लिए dedicated red light sensor provide किया गया है, तो SpO2 भी इस Smartwatch के अंदर वर्किंग होने वाला है और इसकी रीडिंग्स भी काफ़ी हद तक ऑक्सीमीटर से मैच करती है। उसके बाद है ऑप्शन एक्सरसाइज का और इस वॉच के अंदर टोटल 123 स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं जो कि सच में एक अच्छा नंबर है और पेडोमीटर की एक्यूरेसी भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है इस Smartwatch के अंदर। मैंने 100 स्टेप्स चल के देखे थे और इसने कुछ 111 शो किए थे, बाद में 500 स्टेप्स चले तो इसने कुछ 550 के आसपास शो किए, तो अच्छी खासी एक्यूरेसी आ जाती है इस Smartwatch के अंदर। और यहाँ पे आपको 123 टोटल स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद ऑप्शन है यहाँ पे एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स का, जिसके अंदर सारा रिकॉर्ड्स देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है वेदर, और वेदर भी काफी अच्छे खासे एनिमेशंस के अंदर शो हो जाता है, तो एनिमेशंस अच्छे हैं। प्लस यहाँ पे 7 डेज का वेदर आप चेक कर सकते हो, तो ये भी एक अच्छा फीचर है। उसके बाद है ऑप्शन मैसेजेस का, और फोन के नोटिफिकेशन इस वॉच के अंदर देख सकते हो।
पर रिप्लाई करने का कोई ऑप्शन नहीं है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। उसके बाद है रिमोट कैप्चर वाला ऑप्शन, और ये फीचर भी काफ़ी हद तक यूजफुल हो सकता है। कुछ प्राइमरली आपको कुछ परमिशंस देनी पड़ेगी फ़ोन को, और उसके बाद इस फीचर को यूज़ कर सकते हो। वॉच के ऊपर यहाँ पे क्लिक करके आप फ़ोन से इमेजेस क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे टाइमर ऑन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है म्यूजिक प्लेयर का, और फ़ोन के म्यूजिक को कंट्रोल भी कर सकते हो। प्लस क्योंकि इस वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर प्रोवाइड किया गया है तो वॉच के अंदर ही म्यूजिक भी सुन सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे रिलैक्सेशन का ऑप्शन, और यहाँ पे ये वॉच आपको ब्रीदिंग के लिए गाइड करेगी, तो आप ब्रीदिंग अगर इसके हिसाब से करोगे तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। उसके बाद है टाइमर। टाइमर यहाँ पे मैक्सिमम टू आवर्स का सेट कर सकते हो, प्लस यहाँ पे कस्टमाइज करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एआई वॉइस असिस्टेंट का, और अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाएगा, और अगर आपके पास आईओएस है तो सीरी फीचर ऑन हो जाएगा, और इसको आप अपने हिसाब से कमांड्स दे सकते हो। उसके बाद ऑप्शन अलार्म्स का, और इसके अंदर आप अलार्म्स वॉच के अंदर ही मैन्युअली सेट कर सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बाकी वॉचेस के अंदर क्या होता है कि आपको एप्लीकेशन से सेट करना पड़ता है और फिर यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, तो ये थोड़ा हेक्टिक हो जाता है। तो ये फीचर अच्छा है कि आप इस वॉच के अंदर ही आराम से अलार्म सेट कर सकते हो। उसके बाद है ऑप्शन स्टॉप वॉच का, और स्टॉप वॉच यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे साइकिल ट्रैकिंग यानी कि फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग वाले फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे, तो ये सारे भी आप एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद है फ्लैश लाइट, और ये वॉच एज अ फ्लैश भी यूज कर सकते हो, और डिस्प्ले की ब्राइटनेस अच्छी खासी है तो अच्छी खासी ब्राइटनेस प्रोवाइड कर देती है ये स्मार्ट वॉच। उसके बाद है गेम्स, और इस वॉच के अंदर इनबिल्ट गेम्स भी देखने को मिल जाएंगे। टोटल यहाँ पे फोर गेम्स प्रोवाइड किए गए हैं और चारों ही बहुत इंटरेस्टिंग है। पहला है फ्लैपी बर्ड, तो फ्लैपी बर्ड तो आप जानते ही होंगे, बहुत पॉपुलर गेम है। उसके बाद यहाँ पे इसको ऐसे इसको मारने वाला गेम है, तो अपन खेलते हैं एक बार, तो इस टाइप से पॉइंट मिलेगी और बॉम्ब पे क्लिक कर दिया तो। और उसके बाद है 2048 और बैटलशिप। बैटलशिप तो अपन वीडियो गेम में खेलते थे, वही गेम है। तो वीडियो गेम वाले गेम्स आजकल स्मार्ट वॉच के इसके अंदर आने लग गए। पर एक चीज यहाँ पे नोटिस करने वाली ये है कि टच रिस्पॉन्स इस वॉच के अंदर बहुत अच्छा खासा है, तो आप आराम से गेम्स भी इंजॉय कर सकते हो और थोड़ा बहुत टाइम पास कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन है कैलकुलेटर का, और मैं जैसा कि सारे ही वीडियोस में स्पेसिफाई करता हूँ कि स्मार्ट वॉचेस को कैलकुलेटर तो देना ही चाहिए, तो कैलकुलेटर आपको देखने को मिल जाएगा इस वॉच के अंदर। और क्योंकि टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो कैलकुलेशंस वगैरह आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद लास्ट में है ऑप्शन सेटिंग्स का। पहला ऑप्शन है डिस्प्ले। डिस्प्ले की ब्राइटनेस अभी फुल पे है। उसके बाद है स्लीप, अपने हिसाब से आप टाइमर सेट कर सकते हो। उसके बाद वॉच फेस आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, और रेज टू वेक गेस्चर आपको देखने को मिल जाएगा। और रेज टू वेक गेस्चर बहुत रिस्पॉन्सिव है और अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद वाइब्रेशन की इंटेंसिटी को आप सेट कर सकते हो और अपने हिसाब से मोड सेलेक्ट कर सकते हो। डीएनडी मोड देखने को मिल जाएगा, लो पावर मोड देखने को मिल जाएगा, और फोन यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे ऑन या ऑफ कर सकते हो। ब्लूटूथ सेटिंग्स देखने को मिलेगी, और फिर है सिस्टम जिसके अंदर बेसिक से ऑप्शन है और लास्ट में है अबाउट सेक्शन जिसके अंदर वर्जन और एप्लीकेशन का बारकोड देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे फीचर्स है इस स्मार्ट वॉच के अंदर और डेफिनेटली एक totally value for money smart watch है, क्योंकि 2000 के अंडर में आपको एक अच्छा डिस्प्ले प्रोवाइड किया जा रहा है। उसी के साथ कॉलिंग फीचर्स है, स्पीकर की लाउडनेस अच्छी खासी है, प्लस यहाँ पे डिस्प्ले की स्मूथनेस अच्छी है, प्लस बहुत ज्यादा प्रीमियम लुकिंग प्रोडक्ट है। तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर कर सकते हो अगर आपका बजट 2000 के अंदर है तो। और उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।